किसान वाईओ आपको जो हमारा कर्षी विज्ञान केंदर अजमेर का अजोला उत्पादन इकाई का जो मोडल है उसके बारे मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग इसमें अजोला उत्पादन के लिए कच्ची क्यारी का निर्माण भी कर सकते हैं और आप पक्की क्यारी का भी निर्माण इसमें कर सकते हैं उत्पादन के लिए तो सबसे पहले मैं आपको जैसे कच्ची क्यारी का किस तरह से आप निर्माण करें तो उसका आपको बताना चाहूंगा कि आपको लगवग 20 फिट लंबाई की तीन फिट चोड़ाई और लगवग 1.5 फिट गहराई की जो आपको खोद ली तो उसके बाद आपको जो अपने जैसे सीमेंट के जैसे प्लास्टिक के कट्टे होते हैं उनको अपने नीचे इसमें बिचाना होता है क्योंकि आप बाद में हमें इसमें जो क्यारी में पानी डालना पड़ेगा तो नीचे से जो इसमें जो सीट होती है की जो पानी को रोकती है उसमें मतलब जैसे जो छेद नहीं हो कोई कंकर पत्थर से इसलिए हम इसमें नीचे सीमेंट के जो कटें उनको बिछा दें इसके बाद में आपको जो इसमें लगवग दोसो माइक्रोन गेज की जो सिल्पुलीन की सीट आती है वो आपको मतलब इसमे को बताना चाहूंगा कि आपको एक चीज का ध्यान रखना है इसमें कि कई किसान वही हमारे क्या करते हैं कि तालाव वगेरा से मिट्टी लेकर आ जाते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो मिट्टी हो वो उपजाव खेतकी हो नीची है क्योंकि जैसे तालाव से मिट लेके आजाएंगे तो उसमें बाद में संख सीपी घोंगे की समस्चा उसमें पैदा हो जाती है क्यारी में इसके बाद जैसे आपने वो मिट्टी चारो तरफ अपनी क्यारी में अपने फैला दी इसमें फिर आपको लेना है लगवर आठ से दस किलो गाय या भैस का गोवर व या उसमें आपको पानी भरना है तो लगवर पानी को बरने के लिए आपको एक चीज़ धिएंद जकना है जो इसका तल है जो क्यारी का तल है उससे लगवर 10-12 cm अपने को पानी भर ना यहीं पानी आतने अरकार की क्यारी लंबही त scientist expectations Ben तो यह पानी आपने आपने अजैसे भर दिया तो इसके बात जैसे अपने को अजोला का फोदा है वह इस में लगवाक 2 cilo जैसे एर् है तो मैं आपको यह एक चीज बताना चाहूँगा कि कि इस यह क्यारी तैयार करके 2 kg अजोला डाल दिया तो इसमें मैं आपको बताना चाहूंगा कि 18-19 दिन के बाद आप इतने आकार की क्यारी से आप रोजाना का 1.5-2 kg अजोला रोजाना का प्राप्त कर सकते हैं अजोला पालन जो अपन उत्पादन करते हैं इसमें जैसे क्या-क्या आपको साफधानिया रखनी है तो इसमें कोई विसेश साफधानी की जरुवत नहीं है आपको बस केवल एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इसमें हम जो आप लोग देख रहे हैं यह हमने जो उपर जो नाइलोन की जाली लगानी है आपको इसकी जो क्यारी है उसके उपर लग जैसे उत्पदन करेंगे तो इसमें कई वार जैसे अपनी जो काई कांजी की समस्चे पेदा हो जती है अते इसके लिए आधी धूप और आधी अपनी चाया मतलब इसमें जो अपनी क्यारी है उसमें आनी चीहे इसके साथी आपको लगवक साढ़े तीन से चार महीने में जो पानी जो होता है और जो इसका गोवर है और जो मिट्टी है वो आपको इसमें बदलना है तो इसका मतलब जैसे आपको विसेज ध्यान रखना है तो इसमें आप जो मैंने आपको पहले बता है जो कच्ची क्यारी होती है और जो पक्की क्यारी है इसमें इतना ही अंतर होता ह कि जैसे अपन जो पानी इसका बदलें तो इसमें जैसे कच्ची क्यारी में आपको खुद मतलब मेहनस से बालटी वगएरा से इसमें निकालना पड़ेगा जब कि आप पक्की जो क्यारी होती है इसमें आप देख सकते हैं कि जो लगवक्त 10 cm पर इसमें आप जाली लगा सकते तो मालोब बारिस के दिन में जैसे जादा पानी इसमें गिर गया तो वह अपनीा स्वताई मतलव जैसे इसमें निकल जाएगा वो पानी जो होगा इसके अलावाब जैसे आप नीचे जो यह पीवी सी का जो पाईट देख रहे हैं इसको मतलव अपने को अपने खेट से इसको अपने को जोड़ देना है और जो इसमें जैसे साड़े तीन से चार महीने में आप इस पाइप को खोल के इसका जो पानी है और जो मिट्टी वगरा है वो निकाल देना है और जो इसका पानी और जो मिट्टी है उसको आप पुस्प की खेती सबजी की खेती उसमें हरे खाद के रूप में भी इसका उपयोग कर सकते हैं तो जैसे साड़े तीन चार महिने पर तो आपको मतलब जैसे उसकी हरी खाद के रूप में मतलब इसके पानी और उसको यूज कर सकते हैं इसके बाद जो इसका पानी और जो गोवरे जैसे मैंने आपको पहल करके अपने जो दुधारू पसु हैं उनको अजोला हरे चारी के विकल्प के रूप में उनको किस तरह से वो खिलाएं जिससे कि उनके स्वास्थ में भी बढ़ोत्री हो उनकी जो उत्पादन चमता है उसमें भी किस तरह से बढ़ोत्री कर सकें इसके अलावा जैसे उनकी जो प्रिजनन चमता है जो प्रिजनन से संबंदित में समस्य है उनका भी वो निवारन कर सकें तो पसु पालकों को अपने जो पसुएं उनकी जो पालने की जो उनकी लागते उसको वो कम कर सकते हैं तथा उत्तम गुणवत्ता युक्त पूरा पसु आहार के रूप में अजुला का उत्पा दन करें